नीता और मुकेश अम्बानी के लाडले बेटे की शादी 12 जुलाई को होनी है। शादी की तैयारी पूरे जोरों शोरों पर है। पूरा अंबानी परिवार शादी की तैयारियों में व्यस्त है। अभी तक सोशल मीडिया और बी टाउन के सेलिब्रिटीज के बीच अनंत और राधिका के शादी के कार्ड की चर्चा थी, लेकिन अब सबसे ज्यादा लोगों को एक्साइटमेंट इस बात की है कि आखिर इस शादी में अब और क्या-क्या खास रहने वाला है, क्योंकि जिस तरीके से अंबानी परिवार शादी की तैयारियों में व्यस्त है, उससे पता चलता है कि ये शादी बाकी सभी शादियों को पीछे तो छोड़ेगी ही, साथ ही इस बार कुछ और नया देखने को मिल सकता है। हालांकि अंबानी परिवार ने थोड़ी बहुत झलक अभी से देनी शुरू कर दी है। दरअसल अनंत और राधिका के शादी के कार्ड का एक पेज वायरल हुआ, जिसमें सामूहिक विवाह की बात कही गई है। आपको बता दें कि अंबानी परिवार अनंत राधिका की शादी से पहले महाराष्ट्र के पालघर में निचले और गरीब तबके के लोगों के लिए सामूहिक विवाह का आयोजन करने वाला है। इसे लेकर अंबानी परिवार की तरफ से कार्ड भी जारी किए गए हैं। खबरों के मुताबिक कार्ड में लिखा है कि anant ambani और radhika merchant से पहले प्री वेडिंग सेलिब्रेशन के हिस्से के रूप में 2 जुलाई को शाम साढ़े चार बजे पालघर के स्वामी विवेकानंद विद्या मंदिर में गरीब और वंचित तबके के सामूहिक विवाह का आयोजन किया जाएगा। कार्ड में बताया गया है कि सामूहिक विवाह के इस कार्यक्रम में मुकेश अम्बानी और उनकी पत्नी नीता अंबानी शामिल होंगी। इसके अलावा अंबानी परिवार के अन्य सदस्य भी समारोह का हिस्सा बनेंगे। जहां सोशल मीडिया पर शादी के कार्ड वायरल हो रहे हैं, तो वहीं बनारस से नीता अंबानी के साड़ी सेलेक्ट करने की वीडियोस भी काफी चर्चा में है। अनंत और राधिका की शादी के लिए लगातार कपड़ों के ऑर्डर्स दिए जा रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले आइए उनको सुनते हैं जिनके पास अंबानी परिवार की तरफ से साड़ियों का ऑर्डर गया है, उनका क्या कहना है।
कुछ साड़ी उन्होंने अपना मुंबई में अपने मुंबई में मंगाया है देखने के लिए, जो कि वहाँ पहुँच गई होगी और उसमें से भी वो दो तीन सौ साड़ी परचेस करेंगी, जो कि वो साड़ी में गिफ्टिंग के लिए मतलब देने के लिए वो परचेस करेंगी। तो कुल मिला के जितने भी शादी में साड़ियाँ और सब कुछ जा रहे हैं वो पूरे बनारस के ही साड़ी जा रहे हैं। और बनारसी साड़ियों की एक ये भी खासियत है कि वो जो साड़ी सारे बने हुए हैं वो आपकी सच्ची जरी में बने हुए हैं, जिसको हम लोग रियल जरी कहते हैं, और उसमें आपके पूरे चांदी और सोने की तार लगी रहती है। चांदी जिसमें आपका अंठावन परसेंट, अंठावन से साठ परसेंट होता है चांदी, और डेढ़ ग्राम उस पर डेढ़ परसेंट आपका सोना का कोटिंग की रहती है, गोल्ड की कोटिंग की रहती है, तो उसको हम लोग सच्ची जरी बोलते हैं। तो वो पूरा सोने चांदी की समझो वो तार से बना हुआ रहता है। और जो साड़ियों की दाम रहती हैं वो आपका एक डेढ़ लाख से शुरू होके चार लाख, पाँच लाख, छह लाख तक भी जाती हैं।
हथकरघा गोलाघाट वाराणसी के मालिक अक्षय कुशवाहा ने बताया कि अंबानी परिवार ने सोने और चांदी की जरी से तैयार साड़ियों का ऑर्डर दिया है।
अक्षय कुशवाहा का कहना है कि कुछ साड़ियां उन्होंने मुंबई मंगवाई है। शादी में जो भी साड़ियों को सोने और चांदी की जरी से तैयार किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि इनकी कीमत एक लाख रुपए से शुरू होकर पांच लाख रुपए तक की है। हमें दस से पंद्रह साड़ियां बनानी है और इन्हें भी असली जरी से तैयार किया जाएगा। काफी पहले से ये काम चल रहा है। कुछ साड़ियां वहां डिलीवर कर दी गई हैं। दो तीन जुलाई तक वहां साड़ियां पहुंचानी है। गुलाबी रंग की साड़ियों को ज्यादा प्रेफर किया गया है और जो सबसे ज्यादा पसंद की गई है वो है कोनिया ट्रेंड की लाख बूटी साड़ी, जिसकी चर्चा इस समय सोशल मीडिया पर जोरों शोरों पर हो रही है। आपकी इस वीडियो के बारे में क्या राय है हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Bureau report, global Bharat TV.